25 साल पहले आज ही की वो तारीख थी जब भारत ने सफल परमाणु परीक्षण कर दुनिया को अपनी धाक दिखाई थी। 11 मई 1998 को जैसलमेर के खेतोलाई गांव में POKHRAN रेंज से 3:45 पर भारत ने 3 अंडरग्राउंड NUCLEAR TEST को 2 और टेस्ट किए और इसके साथ ही भारत दुनिया के परमाणु संपन्न देशों की फहरिस्त में शुमार हो गया था। इस परीक्षण को नाम दिया गया ऑपरेशन शक्ति। जैसलमेर का ये वही खेतोलाई गांव है जो भारत के शौर्य का गवाह बना। लेकिन क्या आप जानते हैं कि परमाणु परीक्षण के लिए खेतोलाई गांव का इलाका ही क्यों चुना गया? आखिर क्यों ये जगह परमाणु विस्फोट के लिए वैज्ञानिकों को मुफीद लगी? इसकी दो वजह थी। एक तो कुदरती तौर पर यहाँ जमीन के अंदर तक दूर दूर तक पानी का ना होना और दूसरा रायोलाइट चट्टानें, जो कि ना तो पानी का अवशोषण करती हैं और ना ही पानी के बहाव में सहायक होती हैं।
खेतोलाई गांव की जो भूवैज्ञानिक स्थिति है वो अपने आप में बहुत विशिष्ट है। यहाँ पे जो धरती के नीचे जो पत्थर पाए जाते हैं, जियोलॉजिकली वो रायोलाइट्स रॉक है, जो वोल्केनिक इरप्शन से यानी ज्वालामुखी के फूटने से बनी हुई चट्टानें हैं। और इन रायोलाइट रॉक्स की खासियत ये होती है कि इसमें पानी बिल्कुल ही कम मात्रा में मिलता है, मिलता है तो फ्रैक्चर जोन के अंदर ही मिलता है। ये एक बहुत बड़ा कारण था खेतोलाई के अंदर परमाणु परीक्षण करने का, क्योंकि ये खेतोलाई के आसपास वाला जितना भी इलाका है, फील्ड फायरिंग रेंज का जितना भी इलाका है, वो पूरा पूरा ड्राई है, सूखा है। वहाँ पे भूगर्भ का जो जल है वो बिल्कुल भी नहीं है।
पानी का बहाव होने से परीक्षण के बाद रेडिएशन का खतरा बढ़ सकता है, इसलिए परमाणु वैज्ञानिकों को खेतोलाई जैसे इलाके की ही जरूरत थी जो बिल्कुल सूखा हो, जहां पानी का बहाव ना के बराबर हो, ताकि विस्फोट के बाद रेडियोएक्टिव पदार्थ भूमिगत जल के जरिए भूजल को प्रदूषित ना कर सके।
वैज्ञानिकों ने सूझबूझ से एक ऐसे क्षेत्र को चुना था जो पूर्णतः से ड्राई माना जाता था, कि उसके अंदर भूमिगत जल की संभावना बिल्कुल ही न्यून थी। और इस गहराई तक वो गए थे, लगभग जहाँ पे अगर जल मिल भी जाए थोड़ी बहुत मात्रा में तो भी रेडिएशन की कोई संभावना।
खेतोलाई गांव में 2000 मीटर से अधिक गहराई पर भी पानी का नामो निशान नहीं है। आज भी खेतोलाई गांव के लोग पानी की समस्या से जूझ रहे हैं। आज भी इस गांव तक पानी पाइपलाइन के जरिए आता है।
ये जल की जो किल्लत थी ये वहाँ के बाशिंदे पहले भी भोगा करते थे। अभी भी वर्तमान में भी जो खेतोलाई गांव है वहाँ का लोकल सोर्स कुछ भी नहीं है, बाहर से पानी आता है। ग्रामीण जन या तो इंदिरा गांधी कैनाल के पानी से अपना प्यास बुझाते हैं या लाठी गांव से जो पानी की आपूर्ति हुआ करती थी नलकूपों से, उससे पानी।
1998 में परमाणु परीक्षण के बाद खेतोलई गांव का नाम सुर्खियों में आ गया। इस परमाणु परीक्षण को इतने गोपनीय तरीके से अंजाम दिया गया कि अमेरिकी इंटेलिजेंस एजेंसी को भनक तक नहीं लगी थी। खेतोलई को पानी ना होने का वरदान पूरी दुनिया में इसे एक ऐसी पहचान दिला गया जो कभी मिट नहीं सकती है। ब्यूरो रिपोर्ट, crime Tak.